जन सुराज मेधा छात्रवृत्ति में चयनित 100 छात्राओं को किया गया सम्मानित। पद्मश्री सुधा वर्गीस ने सभी को प्रमाण पत्र देकर भविष्य के लिए दी शुभकामनाएं। न्यूज़ नाइन टाइम्स पटना से संपादक संजय कुमार की रिपोर्ट। जन सुराज मेधा छात्रवृत्ति के तहत 5 मई को पटना के जन सुराज कार्यालय में राज्य भर से चयनित 100 छात्राओं को छात्रवृत्ति दी गई। महिला शिक्षा को लेकर महात्मा गांधी जी के सपने को साकार करने के लिए जन सुराज अभियान की ओर से जन सुराज मेधा छात्रवृत्ति की पहल की गई है। इसके तहत बिहार के 100 मेधावी छात्राओं को एक साल तक पंद्रह हजार रुपये की सहायता राशि प्रदान की गई। इस छात्रवृत्ति के लिए बिहार सरकार की रहने वाली कोई भी छात्रा जिसकी अधिकतम उम्र 25 वर्ष से कम हो और 12वीं पास हो, इसके लिए आवेदन कर सकती थी। बिहार के अलग-अलग जिलों से आई लड़कियों ने जन सुराज मेधा छात्रवृत्ति सम्मान कार्यक्रम में शामिल हुई। बिहार के अलग-अलग जिलों से चयनित छात्राओं को पद्मश्री सुधा वर्गीस ने प्रमाण पत्र देकर भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी। जन सुराज मेधा छात्रवृत्ति की यह मुहिम पूरे बिहार में लगभग तीन महीने से काम कर रही थी। पूरे बिहार से लगभग पचासी हजार लड़कियों ने रजिस्ट्रेशन किया था। ऑनलाइन के माध्यम से जो लड़कियां शॉर्टलिस्ट हुई थी, जिनकी संख्या लगभग पचास हजार थी। ऑनलाइन परीक्षा के लिए उपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या तेरह हजार थी। इस पूरी प्रक्रिया में कुल सौ लड़कियां चयनित हुई और उन्हें प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। जन सुराज मेधा छात्रवृत्ति में पूरे बिहार की लड़कियां अलग-अलग जिलों से अपने माता-पिता के साथ पटना आई हुई थी। माता-पिता भी अपने बच्चों को प्रमाण पत्र और मेधा छात्रवृत्ति पाता देखकर काफ़ी खुश नजर आए और जन सुराज की इस मुहिम की काफ़ी सराहना की। News nine times.